Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मूंग की दाल और सब्जियों से भरपूर एक बहुत ही टेस्टी और हेल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपी। इसे आप जब मन चाहें तब बना के एंजॉय कर सकते हैं, साथ ही इसे बच्चों के लिए भी दे सकते हैं लंच बॉक्स में। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बनाने में एकदम ही आसान है। तो चलिए फ्रेंड, शुरू करते हैं आज का रेसिपी वीडियो। और अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ उसे लाइक ज़रूर कर दें। तो इसे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक कप धुली हुई मूंग की दाल ली थी। दो तीन बार उसे अच्छे से धो लिया और तीन चार घंटे के लिए उसे भिगो दिया था। और अब आप देख सकते हैं ये बहुत अच्छे से भीग गई है। तो चलिए अब हमें लेना है एक मिक्सी का जार और सारी दाल को हम इसमें डाल देंगे। इसके बाद हमें इसका पेस्ट बना के तैयार करना है। तो बस ढक्कन को लगाएंगे और इसका एक स्मूथ फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको इसमें बहुत ज़्यादा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको ज़रूरत हो तो सिर्फ एक दो चम्मच पानी ही ऐड करें। उसके बाद हम सारी दाल के बैटर को निकाल लेंगे एक बड़े से बोल में। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको मैं दिखाती हूँ, बैटर हमें इतना गाढ़ा चाहिए, पतला बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, वरना जो रेसिपी बनेगी वो अच्छी नहीं बनेगी। अब साथ ही मुझे कुछ सब्जियाँ चाहिए। सब्जियों में हमने यहाँ पे लिया है प्याज, थोड़ा सा शिमला मिर्च और थोड़े से स्वीट कॉर्न, साथ में ही हरा धनिया, हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक। तो सब्जियों को यहाँ पे आपको बिल्कुल फाइन चॉप करना है फ्रेंड्स, और आप देख सकते हैं कि सभी सब्जियाँ बहुत ही ज़्यादा फाइन हैं। इसके बाद हम सारी सब्जियों को एक एक करके इसमें डाल देंगे। तो मुझे यहाँ पे प्याज थोड़ा ज़्यादा लग रहा है, इसीलिए मैंने एक दो चम्मच प्याज रहने दिया है फ्रेंड्स। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें डाल सकते हैं। और हरी मिर्च आप ज़रूर ऐड करें, इससे रेसिपी का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। साथ में ही खूब सारा डाल देंगे हरा धनिया और अब डालेंगे कुछ मसाले। तो मसालों में टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, थोड़ा सा लाल मिर्ची का पाउडर, साथ में ही डालेंगे यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पाउडर, उसी के साथ यहाँ पे जाएगा थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए। और अब हम डालेंगे थोड़ी सी हींग। हींग भी आप ज़रूर ऐड करें, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है फ्रेंड्स। और साथ में ही यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच भर के साबुत जीरा। इन्हें डालने के बाद बहुत अच्छे से आपको यहाँ पे इन्हें करना है मिक्स। तो फ्रेंड्स, बहुत ही इजी रेसिपी है, खाने में ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है, साथ में ही बहुत सारी सब्जियों के साथ बनती है तो हेल्दी भी बहुत होती है और बच्चों बड़ों सभी को बहुत पसंद आती है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा बैटर तो बन के तैयार है। उसके बाद हमें लेना है एक इनो का पाउच। तो हमें इनो का जो सैसे है वो सभी बैटर में एक साथ नहीं डालना है। सबसे पहले हम बैटर को दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे, क्योंकि एक बार में हम जितनी रेसिपी तवे पर बनाएंगे उतने में ही हमें इनो यूज़ करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लिया है और अब हम इसमें डालेंगे इनो।
तो आधा इनो इसमें डाल देंगे और आधा बचा हुआ हम बाद में डालेंगे। तो बस इसके ऊपर थोड़ा सा पानी और डाल दें जिससे ये जल्दी से एक्टिवेट हो जाए और इसे डालने के बाद चम्मच से अच्छे से इसे मिक्स कर लें। और कुछ सेकंड में आप देखेंगे कि ये बहुत ही ज़्यादा फ्लफ़ी हो जाएगा। बस अच्छे से आपको एक ही डायरेक्शन में इसे मिक्स करना है फ्रेंड्स। तो चलिए यहाँ पे हमारा बैटर जो है वो बिल्कुल बन के तैयार है। अब चलते हैं हम पैन की तरफ। तो यहाँ पे हमने गैस पे रख लिया है एक नॉन स्टिक पैन और सबसे पहले हम उसमें डालेंगे थोड़ा सा ऑयल और थोड़ा सा बटर, क्योंकि मार्केट वगैरह में जब ये रेसिपी हम खाने जाते हैं तो वहाँ भी इसे बटर में ही बनाया जाता है और बटर में इसका फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। तो आप लोग भी कोशिश करें कि इसमें एक चम्मच बटर ज़रूर ऐड करें। अब दोनों को डालने के बाद स्पैचुला से अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें मेल्ट होने देंगे। और जैसे ही ये मेल्ट हो जाएगा तो इसमें हम डाल देंगे झटपट से उठा के बैटर। और बैटर डालने के बाद चारों तरफ से आप इन्हें बराबर कर दें ऊपर की साइड से इस तरह। और अब इसके ऊपर हम कुछ मसाले डालेंगे, जैसे चुटकी भर डालेंगे लाल मिर्ची का पाउडर, जिससे लुक वाइज देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और थोड़ा सा यहाँ पे हम डालेंगे चाट मसाला और साथ में ही यहाँ पे डालेंगे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ फ्रेश हरा धनिया। तो इस तरह थोड़ा सा ऊपर से इसे गार्निश कर दें आप, जिससे बहुत अच्छा लगेगा देखने में। और ढक्कन लगा के अब इसे मीडियम टू लो फ्लेम पे थोड़ी सी देर के लिए कुक कर लेंगे। और जब ये ऊपर से ड्राई हो जाए तब इस पर हम थोड़ा सा बटर या फिर घी और अप्लाई कर देंगे और ढक्कन लगा के दोबारा से इसे एक दो सेकंड के लिए पका लेंगे। तो देखिए यहाँ पे एक दो सेकंड कंप्लीट हो गए हैं। अब पैन को उठाएँगे और इस तरह प्लेट पे इसे पलट देंगे। अब पैन में हम दोबारा से थोड़ा सा घी या बटर डालेंगे, अच्छे से स्प्रेड करेंगे और जो हमारा मूंग दाल का बेस हमने बना के तैयार किया है उसे इस पे डाल देंगे, क्योंकि हमें दोनों साइड से इसे बहुत अच्छे से सेकना है। तो देखिए इसे इस तरह डाल देंगे और थोड़ा सा उसके ऊपर बटर और अप्लाई कर देंगे और इसके बाद इसे ढक्कन लगा के इसे भी मीडियम टू लो फ्लेम पे थोड़ी सी देर के लिए कुक कर लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको याद दिला देती हूँ, अगर आपको मेरी रेसिपी वीडियो अच्छी लग रही है तो नीचे एक लाइक का बटन दिया हुआ है, उसे ज़रूर प्रेस करें, जिससे हमें भी यह पता चलता है कि आपको हमारी वीडियोस कैसी लग रही हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, अब ढक्कन को हम इस पे लगा देंगे और इसे अच्छे से कर लेंगे कुक। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे एक दो सेकंड कंप्लीट हो गया है। अब ढक्कन हटा के एक बार इसे चेक कर लेते हैं और आप देख सकते हैं कि ये बेस में बिल्कुल भी नहीं चिपकता है, बहुत इजीली निकल जाता है फ्रेंड्स। बस इसे एक दो बार अलट पलट के बहुत अच्छे से हमें करना है कुक, जिससे कि ये अंदर तक बहुत अच्छे से पक जाए और जो सब्जियां हैं वो भी अच्छे से कुक हो जाएं।
बस दोनों साइड आप पलट के इस पर थोड़ा थोड़ा बटर लगा दें और एक दो बार अलट पलट के अच्छा सा कलर आने तक इन्हें आप सेक लें। तो फ्रेंड्स, ये munglet की रेसिपी बहुत इजी है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, हेल्दी है। तो एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बहुत सुंदर इस पर कलर आ गया है और दोनों साइड से बहुत अच्छे से कुक भी हो गया है। तो चलिए अब हम झटपट से इसे निकाल लेते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है झटपट से बनने वाला हमारा दिल्ली का फेमस munglet, जिसे हमने मिनटों में बना के तैयार किया है। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और साथ में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी, क्योंकि आपने देखा हमने इसे मूंग दाल और बहुत सारी सब्जियों के साथ बनाया है। तो फ्रेंड्स, अब इसे हम बीच में से कट कर देंगे। तो चाकू या फिर पिज़्ज़ा कटर की मदद से आप इसके छोटे-छोटे पीस कर सकते हैं, जिससे कि ये खाने में बहुत आसान हो जाता है। बच्चे इसे इजीली खा पाते हैं फ्रेंड्स। तो इसे मैंने हरे धनिए की चटनी और गुड़ की खट्टी मीठी सौंठ के साथ सर्व किया है। मार्केट वगैरह में जब हम खाने जाते हैं तो हमें इन्हीं दो चटनी के साथ वहाँ पे इन्हें सर्व किया जाता है। तो देखा फ्रेंड्स, आपने इसे बनाना कितना आसान है। इस रेसिपी को आप बच्चों के लिए दे सकते हैं टिफ़िन बॉक्स में, या फिर आप ब्रेकफास्ट में भी बना के तैयार कर सकते हैं, या शाम को जब हल्की फुल्की भूख लगती है तब आप इसे मिनटों में बना के तैयार कर सकते हैं। और फ्रेंड्स, साथ ही साथ आप इसका बेस बना के फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। अर्ली मॉर्निंग अगर आपको बच्चों को देना हो तो सिर्फ इनो डाल के झटपट से आप इसे बना लीजिए। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की मेरी रेसिपी वीडियो। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये पसंद आई होगी और अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपनी फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और इसी तरह की नई नई वीडियोस देखने के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि फ्रेंड्स चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री होता है। आपके चैनल को सब्सक्राइब करने से हमारे द्वारा अपलोड की गई हुई सारी वीडियोस आपको टाइम पे मिलती हैं। तो मैं आपसे मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.